गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स हाव यू फाइन आज मैं आपको जो पढ़ाने जा रहे हूं वह एक्टिवीटी है ठीके उसे आप समझेंगे और अपने बुक में उसे फिर्शे बनाएंगे जो बच्चे नहीं बनाए हैं उसे बनाएंगे और आप लोग अपने अपने अपने पैरेंस के द्वारा स्कूल में समिट करेंगे ताकि आप जो भी वर्क अभी तक बना चुके हैं टीचर उसे चेक कर ले ओके तो आईए मैं आपको फिर्शे वन टाइम समझाते हूं समझेंगे मतलब यहाँ पे आपका जो डिजिट नमबर दिया हुआ है उसके एक कॉर्डिंग आपको यहाँ पे जितने भी फिगर दिये हैं उसको कलर करना है जैसे एजामपल में आप देखेंगे लिखा हुआ है 5 और आप देख रहेंगे यहाँ पे काफी सारे स्टार है मैं आप sitä कांट करके बताती हो 13456 कितने स्टार्स है सिक्स लेकिन यहाँ डिजित के नहें हमारा यह तो मैंने आपको बता है जितना यहाँ यहां पे नमबर रिटन को मुझे क्या करना है कलर करना तो यहाँ पे पाइब लेंगें है स्टार्सिक्स ऑम लोग यहाँ पे फाइब स्ट star colors हैं ओके next है हमारा three three flowers color करेंगे two two walls four four balls and one one apple I hope कि आपको page number 41 समझा गया होगा अब हम लोग page number बढ़ते हैं 42 की तरफ 42 में है आपका look at the picture यहां पर जो दिया हुआ है उसे हम सबसे पहले देखिए कि इस figure में कौन-कौन से figure है कौन-कौन से कितने हैं उसके बाद हमारा है count and write मतलब count करेंगे और लिखेंगे how many और कितने हैं count करने के बाद उसे गिनेंगे कि कितने हैं और उसके वाद उस यहां पर लिखेंगे तप लोग यहां देख रहेंग कहुँआ यहां इस फीगर में हम लोग खोजेंगे और देखेंगे कि बॉट कितने हैं 123 तो हम लोग रहीं लिखेंगे almost 84 उसके बाद आपका ग्रीम कि फिर pr k回 we आप लोग 2 लिखा हम लोगों ने 1, 2, 3, 4, 5 है तो हम लोगों ने यहाँ 5 लिखा उसके बाद flag का figure है तो हम लोग यहाँ देखेंगे कि कितने सारे flag है तो one flag है तो यहाँ हम लोग 1 लिखेंगे तो आप लोगों ने देखा इस chapter में हम लोग देखे look at the picture and count and write how many okay I hope कि आपको यह दो chapter समझाए होंगे page number 4142 आप लोग इसे अपने book में बनाएंगे और अपना अपना book अपने school में parents के द्वारा submit करवाएंगे ताकि teacher book check कर सके okay thank you